Hi everyone, welcome to this video. आज के सेशन में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपना 100% दे सकते हैं किसी भी चीज में. किसी भी चीज में अगर आप अपना 100% देना चाहते हैं, तो आप कैसे देंगे? How to give your 100% in anything? आप जो भी काम कर रहे हो वो perfect हो जाए, ये कैसे possible है? तो इसके लिए आज हम तीन बातों के बारे में discuss करेंगे. पहली चीज है कि कोई भी चीज आपकी 100% तब ही अच्छी हो सकती है जब आप उसको enjoy करो. आप उसको burden ना मानो और आप ये सोच के करो कि ये जो काम है मुझसे बहतर कोई नहीं कर सकता. जब आप इस बिलीव के साथ उस work को शुरू करेंगे तो आप उसमें अपना 100% दे पाते हैं. उसको आपको enjoy करना है और उसे एक burden के तरह नहीं मानना है. दूसरी चीज जो आपको यहाँ पर समझनी है वो ये है कि 100% देने के लिए आपका जो मन है वो बहुत शान्त होना चीज और आपको फालतू दूसरी चीजों के बारे में उस टाइम नहीं सोचना है. अपने काम पे सिर्फ focus रखना है और उसी चीज के बारे में सोचते हुए उसी चीज के बारे में आपको करना है. अगर आप बहुत सारी चीज़े एक साथ करोगे एक साथ हैंडल करने की बोशिश करोगे तो आप अपना 100% नहीं दे पाते हैं. और इसमें फिर आपका डबल लॉस हो जाता है. तो डबल लॉस कैसे होता है? पहली बात तो एक जो चीज आप करने जा रहे हो उसके चीज में आपने काफी उसके चक्कर में बहुत सारी चीज़े नहीं की. मतलब आप अपना टाइम के बहुत सारी चीजों को छोड़कर लेट से कि आप अपना टाइम उस तरफ लगा दिया है और उस चक्कर में आप बांकी चीज़े चोड़ चुके हो बांकी आप अपनी होबीस पर ध्यान नहीं दोगे बांकी आपका कोई भी काम है तो अब आप उस पर इतना ध्यान नहीं दोगे जितना ध्यान आपका UPSC मे दोगे एक डबल लॉस है क्योंकि एक तो जो चीज आप ने छोड़ी वो आपके हाथ से गई और दूसरा जो आप कर रहे हो वो भी उस पर आपका फोकस नहीं तो भी आपको 100% नहीं दे पाएगा तो यह डबल लॉस वाली सिचुएशन है जब आप इसी चीज में अपना 100% नहीं देते हो तो यह बहुत बड़ा लॉस होता है एक तो वो काम अच्छे से होता नहीं वो काम तो खराब हो गाई होगा या अगर होगा तो एक एवरेज वो जाएगा दूसरा बाद में आपको फीलोगा कि टाइम भी वेस्ट हो गया इससे अच्छा था कि कुछ और आप तो कोई भी चिज अगर आप थ्यान से करते हो तो यह वह सक्सेस्ट्पल थी उसका रिजल्ट तभी अच्छा आता है तीसरी चीज जो आप यहां पे इंशूर कर सकते हैं वो यह है कि कोई भी काम हो कोई भी आप चीज कर रहे हो तो अगर आप उसमें पूरे दिल से नहीं तो वो अच्छे से नहीं हो सकता आपके कर्म बहुत होते हैं जो हम काम करते हैं जो हमारा वर्क होता है वो हमेशा रहता है वो आपके साथ रहता है आपके बाद भी रहता है आप चाहे कहीं नहीं भी होते हो तो भी आपके काम की चर्चा होती है यह हमेशा याद रखिए हो तो भी लोग आपके काम की बात करेंगे, कि उसने इतनी अच्छे से काम किया, तो देखो आज वो कहा पहुंच गया है, अगर आप बुरा काम पे करते हैं, तो अब बात करें भी बात करेंगे, तो आप अर जगा प्रेजेंट नहीं हो, तो आपका काम, आपकी डेडिकेशन हर जगा प्रेजेंट है, आप शायद हो सकता है कि अपने आपको यह सोच रहे हो कि यह काम करके मैं निकल जाओंगा, जैसे तैसे करके छोड़ देता हूं, या देख लूँगा, या प्रोकैस्टिनेशन कर रहे हूं, बट आप यह भूल जाते हो कि इसका इंपक्ट लाइफ रहता है, इवन आप्टर लाइफ भी रहता है, हमार लाइफ में ऐसे कितने ही लोग होंगे, जो शायद आज प्रेजन नहीं हम पहले जानते थे, या जिन से हमारा पहले कोई इंटरेक्शन था, जो शायद अब इस दुनिया में भी ना हो, ऐसे बहुत से लोग हो सकते हैं, पर आज हम उन लोगों को क्यों याद करते हैं, उनके काम के लिए, चाहे वो बड़े-बड़े लीडर्स हों, चाहे वो हमारे फ्रीडम फाइटर्स हों, चाहे वो हमारे अच्छे सिविल सर्वेंट्स हों, चाहे वो इंस्पाइरिंग लोग हो, वो सारे लोग अब नहीं है पर उनका काम है, जिसके लिए आज भी चल्चा होती है, जिसकी बाते आज भी होती है, और जिसे लोग आज भी डिसकस करते हैं, तो आपका काम, आपका डेडिकेशन, आपका हार्ड वर्क, किसी भी चीज में आपका 100% जवाब देते हैं, वो इतना परफेक्ट होता है, वो इ कहीना कहीं मोटिवेट करेंगी 100% देने के लिए और अगर आप अपने आपको सोच लोगे कि मुझे इसमें 100% देना है तो आपको कोई नहीं रोख सतना किसी भी चीज को समझना है कि वो काम कैसे होता है उस पर प्रैक्टिस करनी है और लगे रहना है कंसिस्टेंट रहोगे त तो अपने आप 100% आजाएगा I hope this video was helpful thank you so much for watching